हेलो एवरिवन मैं रूर्वी स्वागत है मेरे वालकनी गार्डेन में तो चलिए आज हम एक बहुत ही सुंदर पौधा मधुमालती के बारे में बात करते हैं ये गर्मियों का बहुत ही सुंदर पौधा है इसका फूल पहले वाइट होता है फिर देरे देरे पिंक रेड सा हो जाता है और इसके फूल में खुसबू भी होते हैं हलके हलके बहुत अच्छा लगता है इसका खुसबू सुंगने में तो चलिए लगाते हैं इस पौधा को इस पौधा को लगाने के लिए हम वेल ड्रेन सोयल मिक्स त्यार करेंगे ये देखिए मिट्टी चिकनी मिट्टी में लगा हुआ है पौधा तो हम थोड़ा-थोड़ा खोल लेंगे रूट बॉल को मैं इसको खोल ले हूँ थोड़ा बहुत मिट्टी हठा दी निच्चे से जड़ दिखने लगे अब फिर हम लगाएंगे इस पौधा को लगाने के लिए हमने मिट्टी लिया है जो भूरबूरी वेल ड्रेन रतिली मिट्टी होती है उसमें 20 परसेंट खाद मिक्स किया है औ पर एक दू मिट्टी नीम खली सबसे पहले हम ड्रेन मूल पर पत्थर रख लेंगे या ठिकडी जिससे मिट्टी हमारी वहां पर जाके निकले नहीं नीचे से यह देखिए मेरा पौधा लग गया है अच्छे से मिट्टी को दबाते हुए लगाएंगे पौधा को पौधा लगाने के पाद हम पानी देंगे अच्छी तरह से ताकि ड्रेने जोल से पानी बाहर निकल जाए और पौधा लगने के बाद हम चार-पांच दिन के लिए पौधा को सेमी सेड में ही रखेंगे उसके बाद धीरे-धीरे अम धूप में लेके जाएंगे वैसे तो यह गर्मियों का ही पौधा है धूप में रखने वाला फूल धूप में रख सकते हैं इस वीडियो में इतना ही वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें थेंक्यू